सर एक नहीं दो नहीं तीन बड़ी लिस्टिंग्स होने को है और क्या धमाकेदार एप्लीकेशन हमने यहाँ पर आते हुए टाटा टेक से ही शुरुआत करते हैं क्योंकि ब्लॉकबस्टर एंट्री इन्हीं की रही है और मच अवेटेड भी था और जबरदस्त रिस्पांस भी वहीं आया है।
बिल्कुल यहाँ और सबसे धमाकेदार लिस्टिंग टाटा टेक्नोलॉजी की ही होने वाली है।
अच्छा।
पाँच सौ रुपये की इश्यू प्राइस के मुकाबले में जैसा मैंने कहा था कि ऑलमोस्ट डबल होने की तैयारी इस स्टॉक की और होना भी चाहिए। तो मेरा ये समझना है कि लिस्टिंग कहीं ना कहीं नौ सौ नौ सौ पचास रुपये की रेंज में होगी और मजबूत बना रहेगा। नो डाउट नौ सौ नौ सौ पचास के आसपास लिस्टिंग होने के बाद थोड़ा देखना होगा कि फॉलोअप बाइंग कितनी आती है। लेकिन ये स्टॉक ऐसा है जिसको आपको लॉन्ग टर्म के लिए रखना है। हमने बड़े लिस्टिंग और लंबी अवधि दोनों के लिए इसमें पैसा लगाने की राय दी थी। कोई बहुत ही शॉर्ट टर्म व्यू रखता है और अगर उसको लगता है कि नहीं नहीं मैं तो बस प्रॉफिट लेके निकलना ही चाहता हूँ, तब भी उनके लिए राय ये होगी कि सात सौ पचहत्तर का Stoploss रखें, Stoploss को ट्रेल करते चले, पचास रुपये नीचे ट्रेल कर ले, समझो नौ सौ पचास हो गया तो आपका Stoploss नौ सौ पे ले आए, ठीक है ना।
अच्छा।
आ, आ, ये माफ़ कीजिए, Stoploss को आठ सौ पचहत्तर कर दें, न कि नौ सौ पचहत्तर, आठ सौ पचहत्तर का Stoploss आप रख सकते हैं।
अच्छा।
लेकिन मेरा ये मानना है इवेंचुअली स्टॉक हज़ार से ग्यारह सौ रुपये की रेंज में जाने की कोशिश कर सकता है और हो सकता है उससे भी आगे निकले।
ठीक है।
तो फेयर वैल्यूएशन इसके ग्यारह सौ रुपये के आसपास के बनेंगे और वहाँ से हम रिव्यू करेंगे आगे क्या कुछ होता है। तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स यहाँ पर दो से तीन साल के लिए ज़रूर रखें, हड़बड़ी और जल्दबाजी बिल्कुल भी ना करें।
ओके, तो टाटा टेक में तो क्लैरिटी है, लेके बैठ जाना है सर जैसे कहते हैं, बिल्कुल भी हिलना डुलना नहीं है, दो तीन साल का एटलीस्ट पर्सपेक्टिव तो रखना है।